करिश्मा कपूर बॉलिवुड की खुबसूरत हिरोईंस में से एक है 47 साल की एक्ट्रोस आज भी 30 की दिखती है वो मेकप करे या ना करे हमेशा है इनके चेहरी पर गलो दिखता है इसलिए तो हर लड़की उनकी खुबसूरती का राज जानने को बेताब रहती है वैसे आपको बता दे कि करिश्मा कपूर जो टिप्स डिली रूटीन में फॉलो करती हैं वो आपको सिर्फ शाइनिंग स्किन ही नहीं देगी बलकि आपको स्लीम और हेल्दी भी रखेगी करिश्मा की तरह चेहरे पर ग्लो चाहती हैं तो सिर्फ मेकप या ब्यूटी ट्रीट्मेंट्स के पीशे ही ना भागे हेल्दी डाइट भी खाए अंदर से फिट होंगी तो बाहर से खुबसूरत दिखेंगी अंदर से बिमार होगी तो बेस्ट मेकप के बाद भी नूर नजर नहीं आएगा इसलिए ग्लोइंग स्किन हेल्दी बॉड़ी के लिए करिश्मा जैसी रूटीन बना ले यह आपको बुढ़ा नहीं होने देंगी करिश्मा अपनी डाइट सही रखती हैं हरी सबजियां, दाल, चावल और रोटी उनकी डाइट में शामिल रहती है साथ ही उनका कहना है कि आपकी डाइट जितनी कलरफुल होगी उतना ही आपके स्किन के लिए बेस्ट है वो ड्राइ फूट्स और फूट्स मिक्स दलिया खाती हैं ताकि प्रोटीन वेटामेंस मिले, वो कार्ब भी लेती हैं लेकिन सही तरीके से पास्ता खाती हैं लेकिन घर का बना, इसी के साथ अंडे और चिकर उनकी डाइट में रहती हैं खाली पेट गुनगुना पानी पीना करिश्मा कभी नहीं बूलती, ग्रीन टी से वो अपने दिन की शुरुवात करती हैं करिश्मा घर के बने मास्क जरूर लगाती हैं, बेसन और दही का फेस मास्क उनकी ब्यूटी रूटीन में शामिल रहता है इसके लावा वो मुल्तानी मिट्टी जैसे आने पैक भी लगाती हैं, ताकि डस्ट निकलती रहे वो अपने चेहरे पर बादाम का तेल और दही का मिश्रन भी लगाती हैं इसके लावा करिश्मा क्लिंजिंग, एक्सवॉलियेशन और मॉश्यराजिशन भी करती हैं आपकी स्किन पर जो सूट करता है, आप भी वो और्गनेक प्रोड़क्ट्स चेहरे की साफसफाई के लिए जरूर यूज करे बालो की बात करी तो वो ओयल चंपिक करना भी नहीं भूलती, ये बालो को हेल्दी रखने का सबसे बेस्ट उपाई है योगा भी नहीं आने देता बुढ़ापा वो योग भी रुटीन में करती हैं, कुछ योगासन आपको खुबसूरती प्रदान करती हैं जैसी उस्ट्राशन, भुजंगासन, त्रिकोणासन, सूरे नमस्कार आदी जिम नहीं कर सकते तो 15-30 मिनट की सैर जरूर करें मेकप रिमूव करना नहीं भूलती इतने सालों से करिश्मा इंडस्ट्री में हैं और जाहिर से बात है कि वो मेकप भी करवाती ही होंगी लेकिन एक अच्छी बात है कि वो सोनी से पहले और फ्री टाइम में नो मेकप लुक रखती हैं स्किन को सांस लेने देती हैं मॉश्यराइजर का इस्तेमाल करती हैं जो भी मेकप वो यूज करती है वो बेस्ट क्वालिटी का होता है और उसके साथ वो कॉंप्रोमाईज नहीं करती संस्क्रीम ज़रूर लगाती हैं और बहुत से औरते यही गलती करती हैं लेकिन धूप से स्किन को बचाना बहुत जरूरी है संस्क्रीन का इस्तेमाल जरूर करें इससे भूरी निशान और जुर्यान नहीं पड़ेंगे एक बार यह रुटीन फॉलो करके देखें आपके चेरे पर गजब का निखार आएगा